नमस्ते सबसे पहले आपी दिवाली और काली पूजा मैं आप सबको हैपी दिवाली और काली पूजा का शुबकामना देना चाहता हूं लास्ट वीडियो में बहुत लोगों ने कहा है कि they cannot hear my आपको मेरा आवास क्लियर नहीं आ रहा था अभी आवास शायद थोड़ा ठीक है can you are you being able to hear me आवास मेरा क्लियर आ रहा है ओडियो ठीक है तो आप सबको ओडियो मेरा ठीक से सुनाई पढ़ रहा है शायद जी थैंक यू तो मैं आपको एक important message देना चाह रहा था कि हम लोग सब दिली अभ्यान के लिए 14 तारिक को निकलेंगे और मेरा दिल में एक सोच है I want to think something मैं दिल से कुछ बात कहना चाहता हूँ कि दिली अभ्यान में हम सब को जब हम दिली जाते हैं तो हमें TPF, तिप्रा मौथा, तिप्रा हा, IPFT बनके नहीं जाना चाहिए जब हम लोग सब दिली जाते हैं तो we should go as तिप्रा सा क्योंकि हमारा जो demand है, तिप्रा लैंड का हो या greater तिप्रा लैंड का हो वो almost एक ही है तो जब हम दिली में अलग-अलग आवाज में बात करते हैं तो message गलत जाता है थानसा का message ही गलत जाता है जब हम अलग होके जाते हैं इसी के लिए आज मैं अपील कर रहा हूँ सबको, कि हम सबको एक हो जाना चाहिए, a single party, नाम जो भी हो, मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है, हम लोग को हमारा future के लिए अपने party का क्या नाम होगा, कौन क्या position रखेगा, क्या registration होगा, ये important नहीं है, important ये है, कि हम सब हमारा जो common goal है, हमारे जो तीप्रासा का जो भविश्य है, survival है, existence है, उनको कैसे बचाएं, इसके लिए मैं अपील करता हूँ सबको, कोई भी party को, आईए, एक हो जाएए, एक आवास में हम लोग दिल ली जाएंगे, मैं NC बाबू को अपील करता हूँ, जब आप बिमार थे, तो मैं आपको hospital में मिलने गया, आपकी घर भी में गया हूँ, मैंने मेवार से भी बात किया है, मैं सब से बात करने के लिए तयार हूँ, तीप्राहा से बरकावात करने के लिए तयार हूँ, पताल कर्या से बात करने के लिए तयार हूँ, आप आईए और हम लोग सब एक होकर एक पार्टी बन कर एक कास के लिए फाइट करेंगे दो हजार चबविस में डी लिमिटेशन होगा और जब ये डी लिमिटेशन होगा तो हमारा सर्वाइवल ही मुश्किल में पर जाएगा आज टाइम आ गया है कि हम लोग एक होकर एक आवाज में बात करें पाटी का नाम क्या होगा हम लोग बैटके बात कर सकते हैं मुझे कोई आपत्ती नहीं है रेजिस्टेशन क्या होगा सिंबल क्या होगा मुझे कोई आपत्ती नहीं है जब दोफा को बचाना है तो अपना स्वार्थ के बारे मैं नहीं सोचोंगा अगर NC बाबू को आना है मैं बहुत खुश रहूँगा मैं तीप्रा चेर्मेन के पोस्ट से भी रिजाइन करने के लिए तैयार हूँ चेर्मेन मन के मुझे क्या चाहिए कुछ नहीं मैं आपके दिल में भुभाग रहूँ वो पोस्ट कोई भी पुलिटिकल पार्टी के पोस्ट से ज़ादा उपर होता है वो आपके दिल में है मुझे ना मुख्यमंतरी बनना है मुझे ना MLA बनना है मुझे ना MP बनना है मुझे सिर्व अपने तीप्रासा को एक constitutional solution दिलवाना है मैं अपने तीप्रासा को एक अपील करना चाहता हूँ हमारे MDC's को, EM's को, जो IPFT में MLA's हैं जो नेता हैं TPF से, तीप्रा मौथा से, IPFT से, तीप्राहा से कोई भी गनमुक्ती परिशत हो, जितेंदर चौधरी हो, मैं आप सब को अपील करना चाहता हूँ, प्लीज, एक umbrella में एक होकर, एक आवाज में हम लोग अपने तीप्राहा के लिए कुछ बात करें, मैं फिर से बोलने के लिए तयार हूँ, कि I am willing to, I am willing to resign as the chairman of तीप्राह मौथा, आप आके chairman बन जाईए, अगर आपको नाम बदलना है, तो वो भी बदल दीजे, लेकिन प्लीज, टाइम आ गया है, कि थनसा का मतलब ये नहीं होता है, कि हम लोग अलग-अलग होकर fight करें, जब EDC election हम लोग जीते, तो जब एक दूसरे के संग जो जगड़ा हुआ, मुझे पसंद नहीं है लगा, आज भी हम सबको एक ही होना है, और मेरा दिल में सिर्फ प्यार है and respect है और इज़त है, मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए, मुझे अपने लोगों को कुछ देना है, और अगर हमारा तीप्रा लाइंड या ग्रेटर तीप्रा लाइंड का cause important है और सबसे important है, तो हमको अपना position, chairman का post हो, मंतरी का post हो, MLA का post हो, उसके बारे नहीं सोचना चाहिए, एक हो जाओ, हम लोग एक संग, एक आवास में दिल्ली में बात करेंगे, एक संग, village council लड़ेंगे, एक संग, assembly लड़ेंगे, एक संग, पूरे इंडिया को दिखाएं अपना पत से मुझे कोई लगाव नहीं है, आप आईए, एक होकर हम लोग बैठेंगे, बात करेंगे, और एक symbol में, एक party होकर, एक लक्षर लेकर हम लोग को आगे जाना चाहिए, यह मेरा message है, आप सब को, I love all of you all, I love my people, and I want to do something for my people, मैं आपके लिए कुछ करना चाहता हू यह मेरे बारा बात नहीं है, यह मेरा, मुझे क्या बनना है, इसके बारे नहीं है, यह आपका भविश्य के बारे है, तो सब MLA's को, EM's को, MDC's को मैं, अपील करना चाहता हूँ, कि एक संग बैठ कर, एक आवाज में, हम लोग को आगे देखना चाहिए, बलाई बलाई नो हम भाई, धन्यवाद, इस बार, अगर हम लोग सक्सेसल हुए, तो यह हम सब का जीत है, सिर्फ एक व्यक्ति का नहीं, I want to tell everyone, that I am not interested, in holding any post, NC Babu, please come and become the chairman of Tipra Mautha, I have no problem, if you have a problem with the name Tipra, I have no problem, we will sit and discuss, if you have a problem with registration, I have no problem with that, let us sit down and discuss, but let us become one, Thansa does not mean we fight separately, we are all talking the same word, somebody wants Tipra land, somebody wants greater Tipra land, but our goal is for the Tiprasa people, we want to go to Delhi and speak in one voice for the unity of our people, for a constitutional solution for our people, if I have to even leave the post as chairman of Tipra Mautha, please come and become the chairman, I have no problem, Bijay Rangkwal has no problem, but I appeal to you all, I appeal to all political parties, please try to be one, we can only succeed if we speak in one voice, united we stand, divided we fall, it is easy to say, but Pradyot Manikya is a Bhubhagra, and there is no bigger position than Bhubhagra, because I am in your heart, and my political pose doesn't matter, so I am appealing to all of you all, Delhi Abhyanme, please join us, I am willing to take, whether you are from any party, I have no problem, but let us try to make some effort to become one party, Belaino Hambai, Dhanyavad, thank you, I love all of you all, God bless you.